Hey guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो आज मैं आप लोगों के सामने एक अलग ही टॉपिक लाया हूँ जो कि झारखंड JSSC CGL के का टॉपिक है और ये एक पेपर 2 का KHORTHA का सिलेबस है। ठीक है, तो ये एक रीजनल लैंग्वेज का आपका सिलेबस है। तो उसमें एक आपका सिलेबस में एक कहानी है और एक उसका बुक का नाम है छांहइर। ठीक है, और उसी के, उसी के अंडर आपका 10 आपका स्टोरीज आते हैं जो, जो कि मैं आप लोगों को दसों स्टोरी को मैं आपको ब्रीफली समझा दूंगा। और इससे आपको कहीं भी क्वेश्चंस, किसी भी आपको स्टोरी से कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आप उसे डायरेक्टली बता सकते हैं। मैंने आपको एक स्मॉल नोट्स दे दिया है ताकि आप इसे अच्छे से अपने कॉपी पे भी लिख लें। ठीक है, तो सबसे पहले इसके लेखक के बारे में हम लोग जानेंगे और उनका परिचय देखेंगे। तो इन छांहइर का मतलब होता है छाया, ठीक है, जो शेडो बोलते हैं इंग्लिश में। और इनके लेखक थे चितरंजन, चितरंजन महतो, जिन्हें शॉर्ट में चित्रा भी कहते हैं। उनका जन्म 1946 में हुआ था। ठीक है, कहानी, कहानी के नाम है इसमें, ठीक है, ये कहानी के इसमें KHORTHA में लिखा हुआ है। पहला कहानी है छांहइर, फिर है बोनक लोर, फिर हम कैसे जियब, चौथा बुबा एगो कहानी कही दे, पांचवा है गुरुजी के फिकिर और समय कटवा ताश खेला, सांस्कृतिक झगड़ा, चोर डाकू लुटेरा, नवा जमींदार और देवता खाई गैल डाकिन। ठीक है, ये 10 कहानी आपको इस छांहइर पुस्तक में आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले पहला कहानी है छांहइर। इसका मुख्य पात्र जो मेन कैरेक्टर्स है वो है रोहन और मोहन। ठीक है, तो रोहन और इस कहानी में रोहन का क्या किरदार रहा है और मोहन का क्या किरदार रहा है वो देख लेंगे। रोहन जो था जमींदार सूरज बाबू के यहाँ काम करता था और वो दारू पीने का बहुत शौकीन था या फिर उसका दारू बहुत वो सेवन करता था। ठीक है, और इसके विपरीत मोहन था जो गांव का एक, गांव के एक गुरुजी जो बहुत ही अच्छे सभ्य थे, सभ्य सिटीजन थे, उनके यहाँ पर जाता था और वहाँ अच्छी अच्छी आदतें सीखता था और अच्छा व्यवहार सीखता था। तो इसमें इस कहानी में बताया गया है कि रोहन और मोहन दो एक दोस्त थे। रोहन, अ, समय के साथ साथ अपनी स्थिति को और गिराते जा रहा है और मोहन इस, अ, समय के साथ साथ अपनी स्थिति को और बढ़ाते जा रहा है। तो इसमें बताया गया है कि रोहन जमींदार बाबू के यहाँ सिर्फ खाने पीने जाता है और कुछ सीखता नहीं है, मगर मोहन गुरुजी के यहाँ जाता है जो, अ, चौधरी हैं और अच्छे, अ, सिखा, अच्छा चीज़ सिखाते हैं मोहन को, और वहाँ पे वो अच्छी अच्छी बातें सीखता है और आगे कैसे बढ़े उनके उसके बारे में वे और आगे बढ़ के सीखता है। तो दोनों दोस्त एक ही साथ बैठते हैं एक पेड़ के नीचे, छाया के नीचे, जो छांहइर इसका स्टोरी का नाम है, छाया के पेड़ के छाया के नीचे बैठते हैं और यही ये लोग डिस्कस करते हैं कि तुम कैसे इतना आगे बढ़ रहे हो और मैं इतना नीचे क्यों गिरते जा रहा हूँ। तो मोहन बोलता है मैं गुरुजी के पास अच्छी अच्छी आदतें सीखता हूँ और तुम सूरज बाबू के यहाँ सिर्फ खाने पीने जाते हो, जो कि एक बुरी, बुरी आदत है, इसके वजह से तुम पीछे हटते जा रहे हो। तो इस कहानी में यही सिखाया गया है और यही बोला गया है। ठीक है, तो इससे क्वेश्चन आ सकता है कि रोहन किसके यहाँ काम करता था, तो आप बता सकते हैं सूरज बाबू के यहाँ। फिर आपको पूछेगा मोहन किसके पास जा, जाता था अच्छी अच्छी चीज़ें सीखने, तो गांव के गुरुजी जो देवता चौधरी थे, ठीक है। अब दूसरा कहानी आ जाइए, बोनेक लोर। इसका कहानी का मतलब है वन का आंसू। बोनेक लोर मतलब वन का जो आंसू है वो इसके बारे में बताया गया। तो इसका मुख्य पात्र थे, मुख्य कैरेक्टर थे स्वयं वन। वो जो आपका जंगल है वो कहानी अपना आप बीती सुना रहा है लोगों को कि पहले मैं कैसा था, पहले मेरे मेरा सब कोई लोग गांव के लोग यूज़ करते थे, जो पत्ते झड़ जाते थे, जो मेरी लकड़ियाँ झड़ के गिर जाती थी, उन्हें अपने जलावन के लिए यूज़ करते थे, खाना बनाने के लिए यूज़ करते थे। वे अपने जानवरों को यहाँ मेरे यहाँ छोड़ के जाते थे कि वे चर के सामने आ जाएं। मगर अब क्या हो रहा है कि सरकार इस पूरे जंगल को काट रही है, गांव के लोग कुछ इसको बचा भी नहीं पा रहे हैं। जितने भी अफसर ग्रेड के लोग हैं, सिपाही हैं, वे सब भ्रष्ट हो गए हैं। जंगल के नाम पे पैसा लेते हैं, जंगल को बचाने के नाम पे पैसा लेते हैं, पर वे जंगल को ही काटते जा रहे हैं। ये अपना एक जंगल जिसको बोन कहा गया है, बोन मतलब जंगल होता है, वो अपनी दुख दर्द गांव वालों को सुना रहा है, ठीक है। मतलब इस कहानी में विकास के नाम पर अंधाधुंध जंगल की कटाई हो रही है, ये उसका आप बीती है। तो इसका कहानी का मैं छोटा सार लिख दिया हूँ जो कि आपको अच्छे से पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। आपको लग रहा होगा कि ये इतने छोटे छोटे मैं बता रहा हूँ, पूरा कहानी भी आप पढ़िएगा तो आपको यही सार निकलेगा, इसीलिए मैं आपको डायरेक्ट इसी बता दे रहा हूँ, ठीक है। फिर हमें कैसे जियब, इसमें बताया गया है कि हम कैसे जिएंगे। इसमें मुख्य पात्र है महेश्वर, ठीक है, और उसकी पत्नी पार्वती, जो लुगु पहाड़ पे जाते हैं जहाँ उनका पैतृक गांव है, और ठीक है, और उसके गोतिया तथा भतीजा का नाम है रघुनाथ। ये तीन मेन कैरेक्टर हैं, ठीक है। इसके बारे में भी एग्जाम में पूछ सकता है। तो कहानी का सार है कि झारखंड के एक उग्रवाद जो और उग्रवाद प्रभावित गांव की समस्या के बारे में लेखक ने बताया है कि कैसे एक झारखंड के एक गांव है जो लुगु पहाड़ में स्थित है, ठीक है, जिसका गांव का नाम है मुरपा, कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है। उसमें आ, एक आ, आपका जो महेश्वर है और उसकी पत्नी पार्वती है, वहाँ जाते हैं बहुत दिनों के बाद अपनी छुट्टियाँ मनाने, मगर वहाँ के लोग एक गाड़ी को आते हुए देख, एम्बेसडर गाड़ी को देख के सब जो भी जितने मेल मेल रहते हैं, फीमेल रहते हैं, वे अपने अपने घरों में घुस जाते हैं, वे डर से घुस जाते हैं। तो ये चीज़ महेश्वर देख के बहुत ही आश्चर्यचकित होते हैं और वे अपने भतीजे से पूछते हैं रघुनाथ से कि ऐसा क्यों हुआ कि मैं जब आया गाड़ी से तो सभी लोग घुस गए अंदर। तो मैं रघुनाथ बताता है कि यहाँ पे बहुत ही एमसीसी या फिर एमसीसी का बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रभाव है और पुलिसों का भी प्रभाव है। पुलिस ग्रामीणों को सोचती है कि वे लोग नक्सल नक्सली लोग का हेल्प करते हैं और नक्सली सोचती है कि गांव वाले पुलिस का हेल्प करते हैं, मुखबरी करते हैं। तो बीच में गांव वाले पिसते हैं, इसीलिए वे लोग बहुत डरते हैं। और इसी का शिकार एक औरत जो थी चुनिया, उसका पति उमनंद, जो एमसीसी वाले उसको उठा के ले गए थे और उसका पति को मार डाले थे, तो इसी का वो शिकार हो गई थी और वो चुनिया इसी के वजह से विधवा होकर अपना हड़िया दारू बेच के अपना काम चला रही थी। तो इसी के बारे में आपका ये पूरा आपका हमें कैसे जियब में आपको बताया गया है, ठीक है।
अब चौथा में आ जाइए, बुबा एगो कहानी कही दे। इसमें एक गंगाराम नामक एक बुजुर्ग ग्रामीण जो है वो अपने गांव के जो आपका जहाँ पीढ़ा होता है, पीपल के पेड़ के नीचे गोल सा बना हुआ रहता है, वहाँ पे सबको बैठते हैं शाम के वक्त में गांव में, वहाँ एक बच्चों को वो कहानी सुनाता है। क्या कहता है वो कहानी में कि गंगाराम पुराने समय में जो टैक्स टे, जो टैक्स था और राजा और जमींदार व्यवस्था के बारे में बच्चों को कहानी सुनाते हैं और वो बताते हैं कि कैसे जमींदार ज़्यादा कर लेते थे और मौज करते थे, ठीक है, कैसे ज़मींदार लोग अपना मनमानी करते थे और बहुत ज़्यादा ज़मीन रखते थे और लोगों को अपनी ज़मीन में खटा के उन्हें कम पैसा देते थे और खुद ज़्यादा पैसा रख लेते थे, ठीक है। इसी में जो थे दीनानाथ भंडारी, सह सहजदेव चौधरी, फागू मांझी, तीरथ मुंडा ऐसे ही जमींदार थे। इस कहानी में ये चार लोगों के बारे में स्पेशल नाम दिया हुआ था, इसलिए मैंने अंडरलाइन करके आप लोगों को बता दिया है कि आप कहाँ पूछ सकता है कि कौन कौन से वे जमींदार थे, तो आप लोगों को चार ऑप्शन दे देगा, उसी में आपको देखना है, ठीक है। इन्हीं जमींदारों की देखा देखी गंगला आजा, धनिया काका, रमुआ दादा आदि सामान्य रैयत जो खाते पीते थे उन उनके दारू हड़िया आदि नशाखोरी दिखावा पसंद की बीमारी लग गई। और इन्हीं का देखा, जो जमींदार लोगों का देखा देखी ये लोग भी उन लोगों के पीछे चल गए और वो लोग भी दबंगी करके फिर लोगों को परेशान करने लगे। तो इस कहानी से सिंपली आपको क्या शिक्षा मिलती है कि इस कहानी का संदेश यह है कि नशाखोरी दिखावा, ठीक है, पर आदमी को पसंद आता है और आद आदमी से अधिक खर्च आ, जो आमदनी होती है उससे अधिक खर्च करके बर्बादी का जड़ बनाता है। मतलब नशाखोरी के बारे में है कि कैसे लोग नशा करके अपने आप को तो नुकसान करते हैं बट अपने समाज को भी नुकसान करते हैं, ठीक है। यह एक किस्सा किस्सा का शैली का कहानी है, तो आपको पूछ सकता है कि यह कैसा शैली की कहानी, तो ये किस्सा है जो कि एक गंगाराम जो अपने पूर्वज पूर्वज सॉरी एक बूढ़ा था, वो अपने गांव के बच्चों को सुना रहा था, ठीक है। पांचवा है गुरुजी चेठा, मतलब गुरुजी का चेठा मतलब गुरुजी हैं जो एक मास्टर जी है, वो उनका चेठा मतलब फिकिर, मतलब वो क्या चिंता कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ करेक्टर है राम नारायण नामक एक शिक्षक है जो चिंता कर रहे हैं। तो उनका मेन चिंता क्या है, जो आजकल के समाज में जो भी लड़ाई हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, एक दूसरे से ईर्ष्या हो रहा है, लोग एक दूसरे से जलते हैं, एक दूसरे को मार डालते हैं, डाकू डाकू डकैती करते हैं, चोरी करते हैं, उन लोगों को वे रोकना चाहते हैं और वे बहुत हद तक कोशिश करते हैं कि नक्सली लोग जो कि आपका आतंकवादी लोग हैं, उन लोगों को रोका जाए, उन लोगों का मन को बदला जाए। और वे लोग क्यों ऐसा करते हैं, वे मतलब वो उस चीज़ को चिंता करते हुए रात भर नहीं सो पाते हैं, खाना भी नहीं खा पाते हैं, ये ये सोच सोच के। तो राम नारायण जी इसके बारे में बहुत सोचते हैं और लास्ट में वो ठानते हैं कि मैं इससे लेख लिखूंगा और सबका मन का परिवर्तन करूंगा। और ये बहुत हद तक वे इस चीज़ में कामयाब होते हैं, पर वो जो आपका आतंकवादी लोग हैं वो इसमें बहुत प्रभावित होते हैं और वे लोग भी सोचते हैं कि हम अपना हथियार डाल दें नक्सलवाद लोग, मगर यहाँ की जो सरकार की नीति है इतना आपका जटिल है कि वे लोग इस चीज़ को नहीं कर पाते हैं। तब वे सरकारी कार्यालयों में दौड़ना स्टार्ट कर देते हैं और सरकार के नियमों को भी चेंज करना चाहते हैं। तो ये मेन कहानी का सार यही है कि राम नारायण जी ये जो आप आजकल के जो झगड़ा झंझट है उसके बीच में आपका जो चिंता से फिक्र करते हैं उसी के बारे में ये कहानी है। तो आप कहानी के साथ थोड़ा पढ़ लीजिएगा, ठीक है, मैंने इसीलिए डाल दिया है, ठीक है। और वही मैंने बताया कि वो अपने कलम के दम पर ही सबको बदलना चाहते हैं, ठीक है। अब छठा है समय कटवा ताश खेला, मतलब समय काटने के लिए ताश खेलने खेलते हैं लोग, वो क्या कितनी बुरी आदत है इसके बारे में लेखक ने बताया है। इसमें मुख्य पात्र है आनंद कुमार, बालकृष्ण साव और चिन्मय मुखर्जी। इसे आप ए बी सी से याद कर सकते हैं, मैंने शॉर्ट ट्रिक बना दिया, ए से आनंद कुमार, बी से बालकृष्ण साव और सी से चिन्मया मुखर्जी, तो ए बी सी, ठीक है। कहानी का सार है कि तीन रिटायर्ड शिक्षक रहते हैं जो आनंद कुमार, बालकृष्ण साव और चिन्मय मुखर्जी, ये तीनों एक चौराहे पे खेल, जो गांव का चौराहा होता है वहाँ पे ताश खेलते हैं और सभी लोग उनको देख के बोलते हैं कैसे लोग हैं, शिक्षक हैं ताश खेलते हैं। तो वही लोग बोलते हैं, रिप्लाई करते हैं कि हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हम लोग चोरी डकैती तो नहीं ना कर रहे हैं, हम लोग ताश ही तो खेल रहे हैं, अपना टाइम पास करने के लिए खेल रहे हैं। मगर उन लोगों को ये नहीं पता था कि वो कितनी बुरी आदत है। और एक दिन क्या होता है कि चिन्मय मुखर्जी का आँख बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है यही ताश खेलने की वजह से, और डॉक्टर बोल देता है, वो अब चेन्नई वेल्लोर जाते हैं, वो दिखाते हैं तो डॉक्टर बोलता है कि अब इनकी रोशनी ऐसे ही रहेगी और वे इनका आँख खराब रहेगा। तब उन्हें समझ में आता है कि कितने ये बुरा चीज़ था ताश खेलना। और एक दिन बहुत दिनों बाद वे एक जगह पे मिलते हैं तीनों वापस से, और वे डिसाइड करते हैं वो लोग कि हम लोग क्यों ना एक सांस्कृतिक दल बनाएं जिसमें हम लोग लोकगीत वगैरह गाएं। तो उसमें सबको ये राज़ी हो जाते हैं और आनंद कुमार क्या पकड़ लेते हैं, बोलते हैं मैं हारमोनियम बजाऊंगा। बालकृष्ण क्या बोलते हैं, मैं तबला बजाऊंगा। चिन्मया बोलते हैं मैं झाल बजाऊंगा और गीत लिखूंगा। तो उन्हें एक ढोलकिया की कमी थी, तो वे लोग सीताराम एक गांव के आदमी को जो पकड़ते हैं, वे जो सीताराम था वो ढोलक अच्छा बजाता था तो वो ढोलकिया बन जाता है। तो इस तरह गांव में एक सांस्कृतिक दल खड़ा हो, हो जाता है और ताश खेलना बंद हो जाता है और चिन्मया चिन्मय मुखर्जी के घर में रोज़ संगीत का एक मधुरमय माहौल बन जाता है। तो देख सकते हैं कि कैसे लेखक ने ताश को एक बुरी चीज़ बताया है, एक बुरी लत बताया है, है ना। जो कि कहानी का संदेश क्या रहा है कि समय काटने के नाम पर ताश खेलना उचित नहीं, विशेषकर पढ़े लिखे लोगों को ताश खेलना छोड़कर कोई सकारात्मक सर्जनात्मक काम किया जा सकता है, ठीक है। अब सात सातवां है सांस्कृतिक कर झगड़ा। अब संस्कृति का कैसा झगड़ा चल रहा है वो इसमें बताया गया है। तो इसमें मुख्य पात्र है पुरानी संस्कृति और नई संस्कृति। पुरानी संस्कृति और नई संस्कृति में झगड़ा होता है कि मैं तुमसे ऊपर हूँ, पुरानी संस्कृति बोलता है कि मैं पहले अच्छी थी और नई संस्कृति बोलता है कि मैं अच्छी हूँ। पुरानी संस्कृति बोलता था कि पहले के समय में मेरे समय में लोग गांव में बैठ के एक साथ बैठ के बातचीत करते थे, सबको एक दूसरे घर पे जाते थे, मेल मिलान करते थे। बट नई संस्कृति में क्या होता है कि सब कोई आपका डिजिटल दुनिया में व्यस्त है, ईर्ष्या है, भेद है, फैल रहा है, ठीक है। तो एक दूसरे को ये दूर कर देता है। तो नई संस्कृति बोलता है कि मैं समय भी तो बचाता हूँ सबका, मेरे वजह से ही आज इतना तरक्की हुआ है। तो इसी में दोनों में लड़ाई होता है कि कि हम तुमसे बेटर हैं और तुम हमसे बेटर नहीं हो। तो दोनों श्रेष्ठता के लिए श्रेष्ठता के लिए लड़ाई होता है। तो ठीक है, और लास्ट में निष्कर्ष क्या निकलता है कि अंत में दोनों इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि दोनों में कोई भी श्रेष्ठ नहीं है, दोनों एक दूसरे के पूरक है। मतलब नई संस्कृति पुराने के बिना अधूरा है, पुरानी नए के बिना अधूरा। विज्ञान के साथ नैतिक, सामाजिक एवं मानविक मूल्यों का समावेश की नितांत जरूर है, है ना। और दोनों संस्कृति संस्कृतियों के बीच सामान्य मतलब समान समानता जरूर ज़रूरत है, और वरना दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, ठीक है। तो इसी में आपका नई और पुरानी संस्कृति का ये आपको स्टोरी में बताया गया है, ठीक है। और अब चोर डाकू और लुटेरा, इसमें आपका मुख्य पात्र है हरखू, एक जो गरीब किसान होता है और अपनी गरीबी और अपने बुरे आदतों की वजह से वह चोरी करना शुरू कर देता है। एक्चुअली में क्या होता है कि उन लोगों के दादा पुरखे लोग बहुत ही ऐशो आराम की ज़िंदगी जीते थे और जितने भी ज़मीन वगैरह थे वो बेच देते हैं और बेच खा के दारू वगैरह पी के पूरा अपना संपत्ति को नाश कर देते हैं। और वही आदत हरखू को भी लग जाता है और हरखू भी क्या करता है कि अपने भी ज़मीन जो भी बचा हुआ रहता है उसको भी बेचना चालू कर देता है और देखता है कि और कुछ घट रहा है तो एक दिन वो एक बिजली का तार चोरी करने जाता है तो उसमें पकड़ा जाता है, तो उसे छः वर्षों की सज़ा हो जाती है जेल की। और वहाँ पे देखता वो देखता है कि बड़ा बड़ा जो लुटेरा है उनको ज़्यादा इज्जत मिल रहा है, जो नया लुटेरा है जो छोटा चोरी किया है उन लोगों को कम इज्जत मिल रहा है। मतलब जेल में भी वो भेदभाव देखता है, ठीक है। देखता है कि कुछ नए नए नौजवान लड़के हैं अट्ठारह इक्कीस साल के, जो अफसर अफसर और पुलिस के बेटे हैं, वे लोग भी कोई एटीएम में चोरी करके आए थे, उन्हें भी बहुत इज्जत मिल रही है। मतलब जेल में भी भेदभाव वहाँ पे बहुत होता है, ठीक है। जेल में एक बड़ा डाकू था जिसका नाम था जलालुद्दीन, जो कि अमीरों से लूटता था और गरीबों को पे बांटता था, मतलब वो एक रॉबिन हुड था, ठीक है। तो उन्हें बहुत लोग जेलर लोग भी उसे सम्मान की दृष्टि से देखते थे। मगर वो हरखू देखा कि भाई जलालुद्दीन का तो बहुत इज्जत है वहाँ पे और मेरा तो यहाँ पर कोई इज्जत नहीं है, मतलब हम हम तो छोटा चोर है तो मेरा कोई इज्जत नहीं है। तो वहाँ पे भी वो भेदभाव देखता है। जब वो अपना जेल का समय काट के बाहर निकलता है तो उसे समझ में आ जाता है कि चोरी डकैती से कुछ नहीं होने वाला, हम मेहनत करके खाएंगे। और लास्ट में वो मेहनत करने में लग जाता है और हरखू अपने ज़िंदगी में मेहनत करके आगे बढ़ता है, ठीक है। आपका नौवां जो कहानी है, नवा छोटो जमींदार, इसमें मुख्य पात्र है जगन्नाथ चौधरी और बलराम सिंह, ठीक है। इस कहानी का सार है झारखंड के गांवों के बीच में अखरा, जो जहाँ पे आपका गोल चक्कर होता है पीपल का पेड़ पे, उसे अखरा बोलते हैं, जहाँ पे सभी को बैठ के बातचीत करते हैं, ठीक है। जहाँ विभिन्न किस्म के सांस्कृतिक कार्यक्रम, जो सामाजिक बैठक, ग्रामीण पंचायत की बैठकें होती है, जहाँ अखरा पे ये सब कार्यक्रम होता है। इसमें एक काफ़ी अनुभवी बूढ़े जगन्नाथ चौधरी द्वारा गांव के नौजवानों बच्चों को बताया जाता है कि राजतंत्र समाप्त होकर प्रजातंत्र आ जाने के बाद भी जमींदारी शोषण अत्याचार पूरी तरह खत्म नहीं हुई। मतलब आपका राजतंत्र राजा लोग का शासन से हट के आपका प्रजा लोग का शासन आया है, फिर भी यहाँ पर जमींदारी और शोषण का पूरा पूरी खात्मा नहीं हुआ है। ठीक है, सिर्फ उसका रूप बदल गया है। वह आज़ादी के बाद के थानेदार बलराम सिंह के पुलिसियाई जुल्म की कहानी बताते हैं, जो कि बलराम सिंह जो पुराने समय में पुलिसिया था वो बहुत ही अपना धाक जमाता था लोगों पे, उनका कहानी बताते हैं। वह अपनी वर्दी का दुरुपयोग करता था और गरीबों से बहुत ही खजाना लूटता था और बताते हैं कि वो जैसा करनी किया था वैसे ही उसको आपका रिजल्ट भी मिला। उसका पत्नी और उसका बच्चा एक्सीडेंट में मर गया और लास्ट में वो जितना भी पैसा अपना जमाया था उसको भी यूज़ नहीं कर पाया और वो एक बीमार, बीमारी से और, और पीड़ादायक उसे मृत्यु मिली लास्ट में। तो वही आपका जो कि वो आपका गांव के जो बूढ़े बुजुर्ग थे उसके बारे में बताए। ठीक है, तो इस कहानी से आपको यही शिक्षा मिलती है कि फिजूल का आपका किसी को दबाव में दबा के पैसा वगैरह नहीं लेना चाहिए, आपका जो मेहनत करते हैं उसी से आपको कमाना चाहिए। ठीक है, अब आपका आ जाइए दसवां और लास्ट कहानी, देवता के खाई गई डाकिन। अब इसमें मुख्य पात्र है निर्मल बाबू और उनकी पत्नी शोभा रानी। क्या होता है कि निर्मल बाबू एक बहुत ही अच्छे गवर्नमेंट जॉब पे रहते हैं और वे अच्छे पोस्ट पर रहते हैं, और पत्नी जो रहती है शोभा रानी, वो उनकी दूसरी पत्नी रहती है और वो बहुत ही स्टाइल वाली रहती है, नौजवान रहती है। और निर्मल बाबू कहाँ अधेड़ उम्र के लोग, वो पहली पत्नी मरने के बाद अपने बच्चों को पालना, वो तो बिजी रहते थे ऑफिस पे, तो पालने के लिए अपनी पत्नी को मतलब दूसरी शादी कर लेते हैं शोभा रानी से। और वो तो मॉडर्न ख्यालों वाली और निर्मल बाबू पुराने ख्यालों वाले, बेचारे उनका इज्जत तो पूरा गांव में था, बट शोभा रानी अपने ही दिन दुनिया में मस्त, निर्मल बाबू का कोई चिंता नहीं, वो कब ऑफिस से आ रहे हैं एक चाय तक नहीं पूछ रही है। और शोभा रानी अपना सिनेमा जा रही है, ब्यूटी पार्लर जा रही है और और अपने ही दुनिया में मस्त है। तो इसी में कहानी बताया गया कि निर्मल बाबू जैसे सब व्यक्ति को शोभा रानी जैसी एक पत्नी जो कि अपने ही मॉडर्न ख्यालों में मग्न रह के अपनी मेल मिलाव को जो मन का मेल है उसको बैठा नहीं पाती है और वो अपना आदतों पे लगी रहती है और निर्मल बाबू का ज़िंदगी वैसे ही कटते जाता है, बर्बाद हो जा, होते जाता है और निर्मल बाबू को एक चाय के लिए भी बहुत ज़्यादा कष्ट करना पड़ता है। ठीक है, तो इस कहानी का सार यही था कि निर्मल बाबू एक सज्जन व्यक्ति हैं, विद्वान भी है, समाज को उन्नति की दिशा दिखाने और गरीब दुनिया दुखियों की मदद करने में काफ़ी रुचि लेते हैं, समाज में प्रतिष्ठा है, सभा सेमिनार में बुलाए जाते हैं, पर उनकी पत्नी शोभा रानी इनके विपरीत स्वभाव की है। वो इतनी इनकी दूसरी पत्नी है, पहली के सामाजिक मृत्यु के बाद उनकी दूसरी शादी हो गई और शोभा रानी पढ़ी लिखी है, जवान और सुंदर भी है, लेकिन विष भरे सोने के घड़े जैसी है। वह आज़ाद ख्यालों और विलासी प्रवृत्ति की औरत है, मैं जैसे कि आपको बताया, और इसी तरह वो अपने बाल बच्चों को भी नहीं देखती है और अपने ही दुनिया मस्त रहती है और इसी की वजह से आपका जो आ, निर्मल बाबू हैं वो अपने बुढ़ापे में मानसिक स्थिति और शारीरिक कष्ट में अपना जीवन को बिताते हैं। तो यही कहानी में यही बताया गया है कि अब ये आपके मॉडर्न ख्यालों वाली, अगर आप ज़्यादा पढ़ी लिखी या फिर मॉडर्न ख्यालों वाली और अपने आपका सोच नहीं मिलता है तो आपका ज़िंदगी ऐसे भी नर्क होते जाएगा। तो इसी तरह मैं आपका ये छांहइर जो आपका कहानी है, 10 कहानी, थोड़ा ये वीडियो लंबा हो गया, उसके लिए थोड़ा सा आपको मैं अपनी तरफ से क्या क्या कह सकता हूँ, बट आपके लिए ही बेनिफिशियल है। और इससे आपको कहीं भी क्वेश्चन पूछेगा आप इससे कहानी से आप 100% टिक कर सकते हैं, ये मेरा गारंटी है। और इसी तरह आपको मैं आगे आपका सोंध माटी हो गया और KHORTHA के निबंध मतलब गद्य पद्य आपको व्याकरण का सारी आपको इसी तरह के वीडियोज़ लाते रहूँगा और इसी, और इसी तरह आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। तो आशा करता हूँ आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। और थोड़ा वीडियो लंबा इसलिए हुआ कि एक ही बार मैंने पूरा कंप्लीट किया है। सो अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें और इससे मुझे बहुत अच्छा मोटिवेशन मिलता है। So thank you.